समान नागरिक संहिता हमारे समाज में समानता और न्याय की मूल आधारशिला है। यह एक ऐसा मानवाधिकार दस्तावेज है जो हर व्यक्ति को उसके अधिकारों और कर्तव्यों का उचित सम्मान और संरक्षण प्रदान करता है। समान नागरिक संहिता में समाज के सभी सदस्यों को न्याय, स्वतंत्रता और अधिकारों का समान अधिकार होना चाहिए, चाहे वे किसी भी धर्म, जाति, लिंग या सामाजिक वर्ग से हों। इसका मकसद समाज में समरसता, शांति और समृद्धि को सुनिश्चित करना है। समान नागरिक संहिता के अंतर्गत हमारे अधिकार और कर्तव्यों का ध्यान रखना आवश्यक है। हमें इसका पालन करते हुए दूसरों के साथ सम्मानपूर्वक व्यवहार करना चाहिए और किसी भी प्रकार के भेदभाव और अन्याय का सामना करने पर उन्हें आवाज़ उठाना चाहिए। इससे हमारे समाज में समानता और न्याय की भावना बनी रहेगी और हर व्यक्ति का विकास सुनिश्चित होगा। समान नागरिक संहिता के महत्व को समझने के लिए हमें इसकी प्रमुख धाराओं पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। पहले, ये संहिता सभी व्यक्तियों को न्यायपूर्ण और समान दृष्टिकोण से देखने की प्रेरणा प्रदान करती है। यह उन्हें अपने अधिकारों की समझ, संरक्षण और प्रयोग की सही प्रेरणा देती है। दूसरा, समान नागरिक संहिता समाज में विविधता और विशेषता का सम्मान करती है, लेकिन उसके साथ ही समानता और न्याय की मौजूदगी को भी बनाए रखती है। यह विभिन्न समुदायों और संप्रदायों के लोगों के बीच संबंधों को स्थापित करने में मदद करता है और सामाजिक सामंजस्य बनाए रखने का संदेश देता है। तृतीयतः, समान नागरिक संहिता लोकतंत्र के मूलभूत सिद्धांतों को बढ़ावा देती है। ये व्यक्तिगत स्वतंत्रता, मताधिकार और सरकार की ज़िम्मेदारी के माध्यम से समाज में न्याय और उन्नति को सुनिश्चित करने का एक महत्वपूर्ण तंत्र है। इस प्रकार, समान नागरिक संहिता हमारे समाज की मूल नींव है जो विश्वास करती है कि हर व्यक्ति को उसके अधिकारों का पूरा लाभ उठाने का अधिकार होना चाहिए और यह समृद्धि और समानता के माध्यम से ही संभव है। समान नागरिक संहिता के अन्य महत्वपूर्ण पहलुओं में उसका संरक्षण और प्रभावशीलता शामिल है। यह न केवल व्यक्तियों को उनके अधिकारों की जानकारी और समझ प्रदान करती है, बल्कि उन्हें अपने अधिकारों के लिए लड़ने और उन्हें मजबूती से समर्थन प्राप्त करने में भी सक्षम बनाती है। समान नागरिक संहिता सामाजिक सुधार और विकास के लिए एक महत्वपूर्ण और आवश्यक उपकरण है। यह उन संरचनात्मक परिवर्तनों को समर्थन प्रदान करती है जो एक समृद्ध और समान भारतीय समाज की दिशा में होते हैं। इसके माध्यम से विभिन्न समाजों के लोग अपने अधिकारों के लिए उन्नति के लिए संघर्ष कर सकते हैं और समाज में सकारात्मक परिवर्तन ला सकते हैं। आखिरकार, समान नागरिक संहिता समृद्ध, स्थिर और विकसित राष्ट्र की नींव होती है। जब हर व्यक्ति को उसके अधिकारों का पूरा लाभ मिलता है और वह स्वतंत्रता, न्याय और समानता के माध्यम से अपना पूरा पोटेंशियल प्राप्त करता है, तो समाज में सामर्थ्य और उत्कृष्टता का अवसर बनता है। इस प्रकार, समान नागरिक संहिता न केवल एक दस्तावेज़ है, बल्कि यह एक विश्वास का प्रतीक है जो हर व्यक्ति को उसके मौलिक अधिकारों के साथ सम्मानपूर्वक जीने का अधिकार प्रदान करता है।